हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ विक्रम ददुकिया और आप देख रहे हैं हमारी यूटुब चैनल हेलो एजुकेशन गाइस हेलो एजुकेशन में आपका स्वागत हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे अम अपने घर पर ही बैठे और अपने मॉबा से लाखों रुपई कमा सकते हैं वो भी बिलकुल फ्री में बिना किसी चार्ज के बस आपके पास एक अपना मॉबाइल हैंसेट होना जरूरी है और उस पर आपका रिचाज जो इन्टरनेट रिचाज है वो होना जरूरी हो और हर व्यक्ति के पास इतना तो होता ही है आप इंटरनेट के शोखिन है और इंटरनेट पर ही आप काम कर रहे होते हैं लेकिन एक भी रूपय की कमाई आप नहीं कर रहे हैं और ये वीडियो पूरा दिखिए तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने ही हैंट से बीना किसी चार्जिस के एकदम फ्री में जो लाखो रूपय है वो कमा सकते हैं और वो भी अपने ही घर पर बैठ कर चाहे आप पूरुस होए या स्त्री है लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आप अपने मन में विचार डाल लीजिए कि आपने लाखो रूपय कमा ही लिए है तो आईए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने मॉबाइल हैंड से ही अपने ही घर पर बैठ कर कैसे लाखो रूपय कमा सकते हैं तो ये मेरा चैनल दिख रहा है यूटूब पर है तो मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल हैंड सेट के यूटूब एप्लिकेशन में अपना यूटूब चैनल क्रियेट कर देना है वो कैसे create करते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ ध्यान से देखिए कि आप यह मैं जो बात कह रहा हूँ कि YouTube वीडियो जो create करने है वो कैसे करने है आपको अपनी speech नहीं आती है तो कहां से लानी है वो भी मैं सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ बस ध्यान से हमारा वीडियो देखते रहिए तो आपको सबसे पहले अपना YouTube चैनल कैसे create करना है वो भी मैं बताने वाला हूँ बस आपको देखते रहना है कि हमारा यह जो वीडियो है वो सुरूशे लेकर अंत तक देखना है तो आपको जरूर से ख्याल आए जाएगा कि लाखो रूपिय कैसे कमा सकते है सब लोग YouTube के माद्यम से अपने वीडियो बनाते रहते है अपलोड करते रहते है और हम है कि घर बैठे देखते रहते है यह नहीं देखते कि वो लोग कैसे पैसे कमाते है आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप लाखो रूपिय कमा सकते है वो भी YouTube के माद्यम से बीना किसी चार्ज के फ्री में बस आपके पास mobile handset होना जरूरी है तो कई YouTubers ने वीडियो बनाए है और कई लोगों ने अपने चैनल क्रियेट कर रखे है लेकिन उस चैनल से वो अपने कमाई पा नहीं सकते है वो बोल रहे है कि कई guys के जो question है वो मेरे पास आ रहे है कि हम जब वीडियो अपलोड कर रहे है तो उस पर copyright आता है तो community guidelines है उसके विरोध में जो वीडियो चल जाता है वो इसलिए YouTube उस वीडियो पर कमाई नहीं देता है तो वो भी मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि कैसे आप बिना किसी copyright वाला वीडियो कहां से लाएगे और कहां से जो audio है खास जो YouTube audio है वो YouTube वाला जो audio होता है वो YouTube अपने application के जरिए उस पर copyright बहुत ही ज़्यादा डालता है तो audio भी कहां से अब copyright बिना copyright वाला कहां से लाएगे वो भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो ध्यान से देखते रहे हमारी YouTube चैनल को देखते रहे हमारे वीडियो को देखते रहे है तो आपको लगेगा कि मैं भी लाखो रुपिय कमा सकता हूँ वो भी बिना किसी चार्ज के तो मैं पहले बताने वाला हूँ कि कैसे आप YouTube चैनल क्रियेट कर सकते हैं तो आईए हम शरुआत करते है कि कैसे YouTube चैनल क्रियेट किया जाता है मैं आपको अपनी laptop के स्क्रीन पर ही बताना चाहता हूँ फिर बाद में अपनी mobile स्क्रीन पर भी YouTube चैनल कैसे क्रियेट किया जा सकता है वो भी बताने वाला हूँ तो पहले हम लेप्टॉप के जरीए देखेंगे इस तरह आ जाएगा आप मैंने ओपेरा ओपन किया हुआ है यहाँ पर आप यूटुब लिखेंगे तो कुछ इस तरह यूटुब आ जाएगा यूटुब लिखकर सर्च करेंगे तो मैंने पहले से ही सर्च किया हुआ है इसलिए इसा दिखा रहा है मैं फिर से सर्च कर रहा हूँ जो कि आप स्टेप बाइ स्टेप वीडियो को पूरा देखेंगे तब आप खैला जाएगा कि क्या केसे स्टेप लेने हैं और कैसे हम यू इस तरह कुछ मेरा YouTube बेग्ग्राउंड आ गया है अब यहां देख सकते हैं कि इस तरह आ गया है अब आपको करना क्या है YouTube चैनल अगर आपने नहीं क्रियेट की अगर आपका जो YouTube में लोग इन नहीं है तो यहां से मैं पहले लोग आउट कर देता हूँ और बाद में फिर से करता हूँ तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे लोग इन करना है अगर आप लोग इन नहीं हुए hè तो यहां यह देख रहे हैं यहां साइन इन लिखा हुआ है अगर आपका लोग इन हो गया होगा तो बाहां अपने जीमेल का लोग दिखा रहा होगा मैं यहां sign in पर click कर रहा हूँ sign in पर click करने के बाद मैं यहां यह वाला gmail ले रहा हूँ वहाँ पर अपना password डाल दीगी अगर आपका gmail नहीं दीख रहा है तो वहाँ gmail भी पहले डालना पड़ेगा इस तरह से मैं अपना gmail है वो login कर लूँगा और यह देख रहे है आप screen पर कि मेरा gmail login हो चुका है और youtube में login हो चुका है यहां पर आपको पता चल जाएगा कि आप youtube में login हुए है या नहीं guys दियान से सुनेंगे ठीके तो चलता हूँ मैं आगे कैसे हम यह youtube चैनल create कर सकते है यूटूब चैनल बनाना ही बिलकुल आशान है step by step आप देखते रहे यहां जाएंगे अगर आपका youtube चैनल already create किया हुआ है तो यहां your channel लिखा आएगा यहां मैंने youtube चैनल अभी तक create नहीं किया है इसलिए यह एसा दिखा रहा है और अगर आपने नहीं create किया है तो create a channel पर click करना है इस तरह आपको दिखाएंगा your creator journey begins यहां आपको youtube नहीं दिखा रहा है क्योंकि आपने अभी channel create नहीं किये है यह creator दिखा रहा है आप get started पर click करना है आगे बढ़ने के लिए guys दियान से देखना है ठीक है यह जो यहां दो option दिखा रहा है use your name और side में जो दिखा रहा है use a custom name आप अपने gmail का जो name है अपने mail id का जो name है उसे भी आप channel के name की तरह use कर शकते है अगर आपको अपना new name डालना है तो आप custom name पर click कर सकते हैं मैं custom name पर click करता हूँ ध्यान से देखिए अगर mobile के माध्यम से मैं आपको दिखाने ही वाला हूँ लेकिन mobile के माध्यम से यहां जो दो option दिखे गए है वो नहीं दिखाये जाते हैं वहां सिर्फ use your name already created दिखाया जाता है और वहां से आप changes भी कर सकते हैं यहां पर भी ऐसा ही है यूज ये custom name पर अगर आप click करेंगे तो फिर से आप change भी कर सकेंगे तो मैं यहां पर use your custom name पर click करता हूँ यहां क्लिक करने के बाद आपको एसी screen दिखाये देगी और यहां पर मैं अपना name डाल देता हूँ आप कुछ भी नाम डाल सकते हैं अपनी मन पसंद का name जो है वो आप डाल सकते हैं आप अपने जो भी videos upload करना चाहते हैं वो भी यहां उसके भी अंतरगत है वो नाम डाल सकते हैं यहां पर terms and conditions से आपको write करना पड़ेगा अब यहां पर create पे click करना पड़ेगा जैसे ही आप create करेंगे तो यह आपका channel create हो जाएगा YouTube account है जो वो create हो जाएगा बिल्कुल आसान है गाइस ठीक है तो अब यहां पर देख शकते हैं कि यहां जो है वो अपने नाम name का logos आ जाएगा अगर आपने mail पे जो photos रखे होगे तो यह भी वहां दिखाए देगे अब यहां आप देख लए है कि तो मैंने upload picture नहीं किया है तो मैं आप picture भी upload कर दूंगा बिल्कुल आसान है गाइस अपने channel को create करना बिल्कुल आसान है और कमाई भी आप आसानी से डूंड सकते है पूरे वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ के कैसे आप अपने channel को जो है वो more grow कर शकते है तो मैं यहां से कोई एक image select कर लेता हूँ और यह हो गया है और नीचे जो दिखा रहा है channel description में वहां डेमो के जरीए कोई भी लाइन लिख देता हूँ आप भी वहां अपने 1% description लिख शकते हैं बिल्कुल चिंदा करने की जरूरत नहीं है वहां पर आप इस description में आप जो चाहे वह लिख सकते हैं अपने channel के बारे में नीचे आईए तो आपको यहां पर अपनी website के जो अगर आपके पास अपने website है तो वहां पर आप अपना URL डाल सकते हैं अगर आपके पास कोई Facebook प्रोफाइल है Twitter प्रोफाइल है और Instagram प्रोफाइल है तो उससे भी आप डाल सकते हैं और नहीं है तो कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है वह आप सेव एंड कंट्यूने पर क्लिक कर शकते हैं अब हम आगे बढ़ेंगे गाइस ठीके तो कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है आप आप आसानी से अपना चैनल क्रियेट कर सकते है चैनल क्रियेट करना कोई बड़ी बात नहीं है बिलकुल कोई बड़ी बात नहीं है टू मिनिट्स में आप अपना चैनल क्रियेट कर सकते है तो ये अपना चैनल क्रियेट हो गया है आप देख रहे हैं यहाँ पर आप गोटिट कर दीजिए यहाँ पर अगभी भी मैंने एक भी वीडियो अपलोड नहीं किया है तो यह वीडियो कहां से लाएंगे अगर आपके पास स्पीच नहीं है और आपको बोलना भी नहीं आता है कैमरे के सामने कैसे रहना है कई बार भूल होती है तो एसा भी नहीं करना है आपको जो वीडियो कहां से लाएंगे और जो ओडियो है वो भी कहां से लाएंगे वो सब कुछ में आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हो तो वीडियोस लाने के लिए मेरे पास दो साइट है तो मैं यहाँ पर आपको फर्स्ट साइट पर ले जाओंगा उस साइट का नाम है पिक्सा बै बिल्कुल सही सुना साइट का नाम है पिक्सा बै अगर आप गूगल सर्च में भी पिक्सा बै मैं यहाँ फिर से लिखता हूँ पिक्साबाई लिखेंगे इस तरह तो आपको गूगल सर्च में ही मिल जाएगा यह फर्स्ट वाली है जो उसी पर आपको क्लिक करना है पिक्साबाई पर अधर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह कुछ बेक्ग्राउंड उसी साइट का खुल जाएगा बिल्कुल गपराये मत यह साइट है बिल्कुल कॉपिराइट के बिना ही आपको वीडियो मिल जाएगे किसी भी वीडियो में चंद जो वीडियो है उसी में ही कॉपिराइट आपको दिखेंगा लगबग इस पर कोई भी वीडियो में कॉपिराइट नहीं दिख सकता है यहाँ आप देख रहे हैं कि हजार लाख इतने नहीं मिलियन वीडियो इस साइट पर है तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं यह देख रहे हैं और यह भी नहीं कि कोई एक ही पर्टिकल जो पर्टिकुलर चैनल के लिए एसा नहीं है यहाँ सभी चैनल के बारे में अब कोई भी प्रकार के यहाँ वीडियो सर्च कर सकते हैं यहाँ से कॉपिराइट बीना कॉपिराइट वाला वीडियो आपको लेना है और वो भी कम्यूनिटी गाइड लाइन्स के विरुद में नहीं है यह आप समझ सकते हैं कि यह पिक्साबाई है यह एप यह साइट है वो बहुत अच्छी है और वहाँ से आप वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं वो भी बीना कॉपिराइट वाला यूटूब इसे कोई भी कॉपिराइट नहीं दिखाएंगा ध्यान से देखिए यह साइट है उस पर आप जो पहले 4-5-6 दिखा रहा है उसी वीडियो पर आपको डाउनलोड नहीं करने हैं यह साइट ध्यान रखना है बीच में जो आए है और लास्ट में जो वीडियो दिखा रहा है आप वहाँ से कोई भी वीडियो उठा सकते हैं मैं यहाँ सर्च करता हूँ सर्च करने से पहले ध्यान में रखना चाहिए कि यहाँ images लिखा हुआ है हमें वीडियो की जरूरत है तो हम वीडियो भी यहां से search कर सकते है और यहां वीडियो select कर सकते है और किस प्रकार के वीडियो चाहिए वो हम यहां लिखकर type लिखकर यहां से search कर सकते है मैं यहां nature select search करता हूँ nature लिखकर और enter करता हूँ गाइस द्यान से देखिए कि ये साइट लेप्टोप में ही ओपन हो रही है ऐसा नहीं है ऐसा बिलकुल नहीं है आप अपने मॉबाइल से भी ये साइट इसी तरह ओपन होगी मैंने पहले से ही देख लिया है कि मॉबाइल में कैसे साइट ओपन होता है और किसी कॉपिराइट के यूटूब पर अपलोड कर सकते हैं तो यह मैं वीडियो की साइट आपको दिखा रहा हूँ यहां पर मॉबाइल में भी ऐसा ही कुछ दिखेगा जब भी मैं पॉइंटर किसी भी चीज पर किसी भी वीडियो पर ले जाता हूँ तो इस तरह आप देख स लगते है कि यहां जो है वो वीडियो प्ले होना शुरू हो जाएगा यहां इंटरνεट स्पीर थोड़ी कम है इसलिए यह वीडियो यहां चल नहीं रहा है नहीं तर अपने आप ही वीडियो चलने लगता है आप वीडियो कैसे डाउनलोड करेंगे तो किसी भी वीडियो पर आप क्लिक कर सकते है क्लिक करने के बाद वो वीडियो ओपन होगा यहां में आपको पूरा पूरा स्टेप दिखाने वाला हो के कैसे डाउनलोड करते है कैसे अपलोड करते है और कैसे आप वीडियो बनाएंगे वो भी अपना ही वीडियो नहीं किसी आपको भी वीडियो बनाना नहीं है डाउनलोड करना है सिर्फ आपको अपना जो मोबाइल हैंड सेट है उसमें इंटरनेट फ्री होना जरूरी है यह यहां देख रहे हैं आप फ्री डाउनलोड लिखा हुआ है तो वहां पर हम क्लिक करेंगे और कौन से वीडियो चाहिए तो मैं अप यह छोटा वीडियो ले लगा हूँ क्योंकि मेरे पास इंटरनेट स्पीड नहीं है लेकिन आपको जो बड़े अच्छी साइज अच्छी क्वालिटी वाला है वही वीडियो डाउनलोड करना है मैं यहां अपना जो नेट स्पीड नहीं है इसलिए मैं छोटा वीडियो डाउनलोड कर रहा हूँ ये वीडियो डाउनलोड होने के बाद आपको क्या करना है मैं ये दिखाने वाला हूँ गाइस कि आपको क्या करना है अब ये आप देख रहे हैं कि वीडियो मेरा डाउनलोड ओप्सन में चला गया है और डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है और मैं यहां से वापस जा रहा हूँ तो आप जो Pixabay है वो उसी साइड से आप अपना वीडियो डाउनलोड कर सकते है वो भी कॉपी राइट के बिना मैंने एक वीडियो डेमो के लिए स्टार्ट किया है वो डाउनलोड हो गया है अब आप यहां से तो आप मॉबाइल से के जरीए जो वीडियो है वो डाउनलोड कर सकते है लेकिन जो दूसरी साइड हो वो भी वीडियो की है और वहां भी बिना किसी कॉपी राइट के आप वीडियो डाउनलोड कर सकते है हजारों लाखों नहीं मिलियन वीडियोज वहां तिके हुए है और वहां से ही आप डाउनलोड कर सकते है वो भी कॉपीराइट के बीना तो यह मैंने दूसरी साइट का नाम है Pexels और वहां से आप डाउनलोड कर सकते है Pexels आप लखने लिखने के बाद इसी तरह आपको Google सर्च बार में इसी तरह पेक्सेल्स लगना है और लिखने के बाद इस तरह कुछ फर्स्ट वाला जो लिंक है उस पर आप क्लिक करेंगे इस तरह क्लिक होगा तो आप वहां की ओफिशियल साइट पे चले जाएंगे और यहां से आप देख रहे जो पिक्सा बाई थी उसी साइट की तरह यहां भी सर्च बार दिख रहा है सर्च फॉर फ्री बिलकुल फ्री यहां आप देख सकते बिलकुल फ्री कोई भी चार्ज नहीं है मैं इस वीडियो में पहले ही बोल चुका हूँ कि बिना किसी चार्ज के आप यूटूबर बन सकते हैं और वीडियो अप्लोड करके लाखो रुपिय कमा सकते हैं तो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं किस टाइब के वीडियोस आपको चाहिए और किस टाइब के नहीं चाहिए तो वो भी बिल्टूल फ्री में तो यहाँ जो टेब दिखे गए है नीचे उस पर आपको अगर डिस्कवर चाहिए तो हम वीडियो पर ही क्लिक करेंगे तो वह जो सर्च बार में हम सर्च करेंगे वो वीडियो ही दिखाएगे यहां आप error दिखा रहा है मैं वापस चलता हूँ यहां फिर से क्लिक करता हूँ और यह क्लिक हो गया है और यहां मैं nature फिर से लिखोगा कि यहां कौन से वीडियो दिखा रहा है copyright है या नहीं सब कुछ में step by step आपको दिखाने वाला हूँ तो यहां कुछ इस तरह से वीडियो दिखा रहा है million में दिखा रहा है आपको ठीक है त्यान रखना है कि कौन सा वीडियो पहले लेना है और कौन सा नहीं लेना है आप देख रहे हैं कि millions of videos यहां दिखाए गया है और यह videos में click किया हूँ यह videos मुझे download करना है यहां पर आप जो corner पर दिखला है वहाँ free download ही करना है जैसे guys में download यहां allow कर देना है यह देख रहे हैं कि आप download हो गया है और download complete भी हो गया है यहां देख सकते हैं कि download हुआ है यह नहीं दोनों videos download हो गये है और यह गलत click कर दिया है मैंने और यहां पर जो mobile में भी यह बात मैं आपको बताने बाला भूल गया हूँ कि जो यह भी site है वो mobile में भी बिलकुल यह laptop में दिख रही है वेसे ही दिखेगी वेसे ही download का option आएगा आपको चिंता करने की बिलकुल जरूरत नहीं है यह site भी copyright के बिना ही वीडियो upload करती है और आप देख सकते हैं यहां भी कई सारे वीडियोस है वहां से आप ले सकते हैं जैसे जैसे आप वीडियो upload करते जाएंगे लोग देखेंगे कि यह YouTuber अच्छा है और वो लोग आपकी चैनल को subscribe करेंगे फोलो करेंगे और फिर आपके पास दीमे दीमे जो speech है दीरे दीरे आने लगेगी और आप अपने YouTube चलाने लगेंगे वो भी बिलकुल आसानी से आप बस हमारी YouTube चैनल देखते रही है आपको ये वीडियो अपने डाउनलोड कर दिये है अब बात रही है आपके audio की guys हम कई बार audio upload कर देते हैं और YouTube है वो दिखा रही है कि ये copy बार audio है कई बार ऐसा होता है most of जो audio में YouTube है वो audio में आपको पकड़ लेता है कि आपने गलत audio डाल दिया है ये audio पहले से ही मौजूद है यही YouTube कैच अप कर लेता है अपने audio को खास audio पर ध्यान देना है कि audio कहां से वो भी बीना copyright वाला कहां से लाएंगे तो बिलकुल चिंटा करने की जरूरत नहीं है YouTube यूटूब यूटूब ओडियो लाइबरेरी लिखना है गाइस ओडियो लाइबरेरी ही लिखना है आप वहाँ से बिलकुल फ्री में जी हाँ मैं कई बार बोल चुका हूँ कि बिलकुल फ्री में आप audio भी डाउनलोड कर सकते हैं और ये देखिए audio library जो की YouTube का ही site है और वहां से ही आप बिना किसी charges के free music यहां से download कर सकते हैं यहां भी option दिया गया है कि कौन से music किस type के music आपको download करने है तो वहां में nature वाला music download करूगा यहां nature लिखना है मेरे को और search जो दिखा रहा है वहां search करना है जैसे ही आप search यहां पर मेरा search हो गया है आप यहां से कोई भी video download कर सकते हैं जो last में download वाला option दिया गया है वहां से आप download कर सकते हैं यह देखिए यह download होने लगा है यह मेरा जो audio है वो download होने लगा है तो आप आराम से आसानी से यह जो audio है वो भी download कर सकते हैं और कैसे download करेंगे वो भी मैंने आपको दिखा दिया है अब आपको कुछ नहीं करना है आपका video है वो download audio होने लगा है यह यहाँ देख सकते हैं कि download होने लगा है जब भी यह download हो जाएंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे download कर सकते हैं अब आपको मैं आपका जो चैनल है वो आसानी से क्रियेट हो गया होगा अब आपको मैं दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप अपना जो वीडियो से वो अपलोड करेंगे उससे पहले मैं आपको ये दिखा दू कि अगर आपके पास मॉबाइल हैंड सेट है तो मॉबाइल से आप कैसे यूटूब चैनल आपकी मॉबाइल पर कुछ इस तरह आपकी स्क्रीन आ जाएंगी और या आपके हर एक के मॉबाइल हैंड सेट में यूटूब एप्लिकेशन जरूर होता है तो उसी एप्लिकेशन को आपको ओपन करना है इस तरह कुछ एप्लिकेशन है वो ओपन हो जाएंगे और इस तरह आपकी जो यूटूब एप्लिकेशन है उसे ओपन करने के बाद जो कॉर्णर पे जो नेम दिख रहा है जो लोगो दिख रहा है वहाँ पर क्लिक करना है वहाँ पर क्लिक करने के बाद इस तरह कुछ आ जाएगा फ्रेंट्स आपका जीमेल है वो लगा ही होगा और आपको जो पहले वाला ओप्सन दिख रहा है यौर चैनल वहाँ पर क्लिक करना है आपको अगर आप मॉबाइल के माज़म से अगर आपने यूटूब चैनल क्रि लेक्टॉप के जरिये दिखाया थे कि कैसे यूटूब चैनल क्रियेट कर सकते हैं वहाँ मैंने क्रियेट चैनल पर क्लिक किया तो वहाँ दो ओप्सन दिखा रहा है और यहाँ पर एक ही ओप्सन दिखा रहा है जो कि आपका नाम दिखा रहा है मैं वहाँ अपना नाम डाल दूंगा और मैंने पहले से ही डाला हुआ है मैं वही का वही रहने दूगा और create channel पर आपको click करना है जैसे ही आप click करेंगे आपका channel create हो जाएगे यह बिल्कुल आसान है आप गभराये मत यह बिल्कुल आसान है अपने अपने अपना channel create कर दिया है और यहाँ पर जो private दिखा रहा है आप settings में जाकर सब जो option है वो disable कर देंगे तो आपका channel है वो public हो जाएगा तो इतना आसान है कि आप अपना YouTube channel आसानी से create कर सकते हैं और वो भी बिना किसी charge है तो I guys मैं आपको यह दिखाने वाला हूँ कि आप अपना YouTube videos कैसे upload करेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने mobile के जरीए में आपको कैसे video upload करना है वो दिखाने वाला हूँ तो आईए अपने mobile के जरीए कैसे video upload करने हैं वो देखते हैं तो अब next step है अपका की video जो आपने download किये है और जो audio भी आपने download किया है उसी को दोनों को एक साथ कैसे चलाएंगे और इसको चलाने के लिए हमें edit करना पड़ेगा और वो edit जो करना है वीडियो को उसे हम कहां से edit करेंगे तो बिल्कुल गबराने की जरूरत नहीं है आप अपने play store पर चले जाएए और इस तरह आपका जो play store है वो दिखेंगा वहां search bar में आपको kind master लिखना है kind master जो app है वो बिल्कुल अच्छी तरह आपके वीडियो और audio को set कर देता है edit करता है उसमें कई बिशारे options दिये हुए है तो यहां देख रहे हैं कि मैंने जो kind master है app वो download पहले से ही किया हुआ है install भी किया हुआ है इसलिए यहां मुझे open का option दिखा रहा है आपको बस वहां से कुछ नहीं करना है install कर देना है install करने के बाद आपको तो यह kind master का app है आप इस तरह दिखेगा यहां मैंने कई सारे वीडियो पहले से ही बनाए हुए है इसलिए यहां दिखा रहा है बिल्कुल अच्छा app है आप यूज कर सकते है आपको बस यह नए आप जो है account create किया है इसलिए इसा दिखा रहा है आप यहां पर जो plus का option है वहां पर click कीजिए इस तरह आप कोई भी रेशिया है वो select कर सकते है आपके किस टाइप का वीडियो बनाना है laptop की size या फिर mobile size या भी medium size के videos बनाने है तो वहां से आप size select कर सकते है मैं यहां laptop की screen का size select करता हूँ बस यहां media option दिया गया है वहां पर आप click किजिए guys मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप जो normal है वो कैसे आवाज और कैसे जो वीडियो से वहां पर आवाज select कर सकते है मैं यह बताने वाला हूँ काफी सारे features इस app में दिये गये है लेकिन मैं यहां पर आपको audio और video साथ में कैसे चलाना है वही सिखाऊंगा आप अपने आप जो है वो इस app के feature को जान लेंगे यह मैं माइने रखता हूँ और यहां पर आपको audio select करना है जो भी आप जिस भी फोल्डर में डाले है वहां से आप select कर सकते है मैं यहां अपने तरह का music select कर लेता हूँ आपने जहां audio डाला होगा वही फोल्डर से आप audio select कर लेंगे यह मैं मान लेता हूँ और यहां पर मैं अपने पसंदी का audio है वो select कर लेता हूँ इस तरह का कुछ यहां देख सकते हैं मैंने audio जो प्लस का निशान है वहां दबाने से और जो डाएगा एड़ हो जाएगा और इस तरह आप देख सकते हैं कि मेरा वीडियो बन गया है आप देख सकते हैं यह चला रहा है आपकी जो जो कोई भी आसान काम है आपके ही जरूरत है यह वीडियो बन चुका है और यह मैं यहां से इतना राइट कट कर देता हूँ आपके यह काइन मास्टर है उसी एप के हर एक फीचर से आप वाके हो जाएंगे बस आप वीडियो बनाते रहें और यूटुब पर अपलोड करते रहें और यह वीडियो आपको कैसे डाउनलोड करना है वह मैं यहां जो सेर का उप्शन है वहां पर इस तरह कुछ यहां हाई क्वालिटी के वीडियो आप रख शकते हैं मैं यहां डेमो के लिए दिखा रहा हूँ इसलिए मैं लो क्वालिटी का वीडियो बनाऊंगा क्योंकि मुझे इस वीडियो को अपलोड भी करना है और वो अपलोड में भी देरी लगेगी इसलिए मैं यहां लो क्वालिटी का वीडियो से लेक करता हूँ आपको guys high quality का ही रखना है तो और अब next export पे क्लिक कर देना है जैसे ही आपकी phone की जो speed है वो इस तरह exporting हो जाएगा आपकी phone की जितनी भी speed है उतनी speed के जरीए यह अपना जो video है वो saving कर लेगा export कर लेगा guys बिल्कुल भी आसान है गवराने की जरूरत नहीं है मैं आज के इस video में पूरे video में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप लाख रुपय कमा सकते ही यह बिल्कुल आसान है यह video जो है वो save हो चुका है अब आपको कुछ नहीं करना है guys यहाँ पर जो दिख रहा है यह sharing वाल इस तरह youtube select करने के बाद आपकी screen पर कुछ इस तरह से आ जाएगा और यह आप देख रहे है इससे पहले आपको बता देना जरूरी समझूगा कि youtube जो application है उस पर जिस पर आपने channel create किया है वही account select होना जरूरी है यहाँ से देख सकते है कि आपने कौन से channel create की है और उसी channel पर आपको कोई भी title डाल सकते है आपको अच्छा लगे यहाँ में nature beauty डाल रहा हूँ friends कि यहाँ से आप अपना जो है title डाल सकते है मैंने यहाँ nature beauty डाल दिया है description में आप कोई भी description रख सकते है यहाँ में अपने type का description है वो रख लेता हूँ एक ही line लिखता हूँ मैं यहाँ demo के लिए दिखा रहा हूँ इसलिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो privacy है वो public ही रखनी है यहाँ location भी आप डाल सकते हैं और इतना होने के बाद आप upload option पर click कर सकते हैं आप देख रहे हैं कि यह upload option पर click करने के बाद आपका uploading कुछ इस तरह दिखेंगा और processing भी हो जाएगा और यहाँ पर कितने percentage upload हो रहे है वो आप देख रहे है कि यह आपको ज्यादा देतर रुकना नहीं है friends यह अपना वीडियो है वो upload हो जाएगा हेलो गाइस अब यह वीडियो मेरा upload हो चुका है आप देख सकते हैं मैं आपको laptop की screen पर लेके आ गया हो और यह हमने जो channel create किया था और यह वीडियो जो हमने download किया था उसी वीडियो को हमने आपको live screen दिखाया है कि कैसे upload करना है तो यह मेरा वीडियो है जो वो upload हो गया है आप भी यह से अपना वीडियो upload कर सकते हैं यहाँ पर हम click करके देख सकते हैं कि कैसे वीडियो play होगा और सब लोग हमारे वीडियो को कैसे watch करेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारा विडियो है वो यहां description भी देख सकते हैं और यह वीडियो हमारा upload हो चुका है बिलकुल आसन है 'm guys बिलक्व डबराने की जरुरत नहीं यह देख सकते हैं कैसे हमारा video upload हो गया है और वह भी विना copyright वाला जो हमने दो साइट दिखाई है वहाँ से आप अपना जो वीडियो से वो कॉपिराइट के बिना ही वहाँ से ले सकते हैं और ये देख सकते हैं ये वीडियो अप्लोड हो गया है तो गाइस बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है मैं यहाँ पर फिर से आपको जो हे जाओंगा कि कौन सी साइट है और कहां से आपको वीडियोज लाने है तो मैं यहाँ पर आपको दिखा दूगा ये जो दो साइट मैंने दिखाई है पिक्साबाई और ये जो दूसरी साइट है उसका नाम है पैक्सेल्स और ओडियो लाइब्रेरी फ्रॉम यूटूब यहां से आप अपने वीडियो और जो है वो सर्च कर सकते हैं यूटूब और यूटूब के वीडियो के लिए यहां पर से ओडियो और जो वीडियो से वो आप सर्च कर सकते हैं अब मैं नेक पॉइंट है वो बहुत ही महत्वपून है और यही तो सुनने के लिए आपको ये यूटुब वीडियो देर तक देखना पड़ा है तो आप देख सकते हैं यहां मैं दिखाने वाला हूँ कि अपनी जो चैनल है उसे अप कैसे मॉनिटाइज कर सकते हैं मॉनिटाइज याने की पैसे कमाने वाला जो चैनल है वो कैसे आप कर सकते हैं आपको बिल्कुल गबराने के जरूरत नहीं है यहां पर जो आपका जो ऑपSAN लिखा SHA रहा है यह लोगो दिखा रहा है वहां पर क्लिक करना है आपको और यहां से अपने जो यूटुब स्टूडियो लिखा हुआ ह है वहां पर अपको क्लिक करना है तो वहां पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह जो स्क्रीन है वो दिख जाएगा यहां पर explore the new YouTube studio आपको वहां यह हम नियूज चैनल क्रियेट की हुई है हमने इसलिए इसा दिखा रहा है वहां पर कुछ दिख जाएगा आपका ब्रेक ग्राउंड आप देख सकते हैं कि हमने एक ही वीडियो अपलोड किया है बस आपको करना क्या है कि यहां देख रहे हैं कि जो यूर चैनल नेम लिखा हुआ है वहां कुछ इस तरह दिखेगा तो आपको क्या करना है कि इस तरह दिखने के सब्सक्राइब करना है यहां पर आप जो अंडरग्राउंड दिख रहा है यह यह लहा यह मौनिटाइज का ओप्सन आपको वहां से स्लेट करना है यहां पर क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे यह रहा तो यह इस तरह monetize option पर click करने के बाद आपको कुछ इस तरह का जो channel है वो sorry जो monetize option है वो इस तरह कुछ दिखेगा और अब आपने channel create कर भी दिया है और आपने videos upload भी कर दिये है लेकिन यह YouTube के जो terms and condition है उसे आपको follow करना बहुत जरूरी है यह YouTube के रहा है कि as a YouTube partner you will be eligible to earn money देखिए यह मैं पहले सही बोल चुका हूँ कि बिल्कुल free में आप money earn कर शकते हैं पैसे कमा शकते हैं तो यहा लिखा हुआ है कि you will be eligible to earn money तो आप वहाँ पर money जो है वो earn करने के लिए आप eligible है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ terms and condition है आपको यहां से यहां देख रहे हैं कि मेरे आपने चैनल नया नया क्रियेट किया हुगा तो यहाँ पर zero subscriber हो गई और जो public hours जो आपके जो देखने जो public ने देखा है वो कितने घंटे देखे हैं तो यह भी आपको यहां दिखा रहे हो गई अगर नहीं देखा है तो यहाँ पर require subscriber कितने हैं आप वहाँ से देख सकते हैं कि एक हजार subscriber आपके होने जरूरी है वो भी last बार मन्त में 12 मन्त में होना जरूरी है और जो 4000 गंटे हैं वो भी देखे होने चाहिए यह YouTube के terms and condition है उसके बाद ही YouTube आपके channel को देखेगा और जो monetize करने का option है वो on होगा चालू कर देगा तो इसके पहले उससे पहले ही आपको 1000 subscriber होने जरूरी है और 4000 गंटे भी watch hours होने जरूरी है तो यहां बिलकुल चिंता करने की जरूरत नहीं है गाईस एक बार अगर आपने channel create कर दिया और जो channel है वो आपका grow हो गया तो आपको बिलकुल चिंता करने की जरूरत नहीं बिलकुल आसानी से subscriber और watch hour जो है 4000 गंटे है वो बिलकुल आसानी से आ जाएंगे अगर आपको यहां नीचे वाला option दिखाए गया है कि notify me when I am eligible जब भी आप वहां से जो apply जो monetize option है उसे apply करना चाहते हैं तो यहां से वो आपको notify करेगा जब भी आप eligible होगे तो यहां पर कर देना है guys यहां देख सकते हैं कि we will send you an email when you are eligible to apply जब भी आप apply करने के लिए ready होगे तब YouTube होगे तो YouTube आपको mail करेगा तो यह guys बिलकुल आसान है यहां से आप अगर आपका channel एक बार monetize करना शुरू कर दिया तो फिर आप रुकने वाले नहीं है और वैसे भी एक बार आप आपने YouTube channel कर दिया तो आप अपने channel को grow करते जाएए grow करते जाएए और एक बार ऐसा आएगा एक दिन ऐसा आएगा कि आप YouTube से लाखोर रुपिय कमा सकते हैं यह वीडियो का जो मैंने upload किया है उसका उद्देश वही है कि आप अपनी कमानी है वो कमाई है वो कर पर ही बैठ है बिना कोई charges के बिलकुल free में कर शकते हैं वो भी अपने mobile के जरिए तो यह भी मेरा video बनाने का यही उद्देश था आप देख सकते हैं कि इस तरह कुछ channels दिख रहे हैं मेरे भी कुछ channels है guys यहाँ से आप मेरा channel भी देख सकते हैं कि कहां कैसे मैंने channels बनाया हुआ है और कै से यह काम करता है तो guys मैंने जो महत्वपून points कहे हैं उस पर आप ध्यान दीजिए कि यह जो site है यहां से free में video मिल जाएंगे कई भी person को किसी भी person प्रशन हो किसी भी प्रकार का तो आप मेरे comment box में प्रशन डाल सकते हैं YouTube के माध्यम से आप यहां से video और यह जो है download कर सकते है वो भी बिना copyright वाला यह जो site है उसकी description में दोनों और तीनों sites की link है वो में दे देता हूँ बहां से free में videos और audio download कर सकते हैं वो भी महत्वपून point है कि वो भी copyright बिना copyright वाला तो यह खास मायने रखता है कि बिना copyright वाला इसी जो यह है आदुनिक यूग में कुछ ऐसा जो videos है और audios है वो लाने बहुत ही किमती है और यह परतात्मक यूग है आप वहां कहां से videos बनाएंगे और कैसे यही तकलिफ रहती है शुरू आती समय है तो यही तकलिफ रहती है हर एक YouTuber को यही तकलिफ रहती है तो इस तकलिफ का solution मैंने आज के इस वीडियो में बता दिया ह गाइस अगर आपको मेरी चैनल पसंद आई हो तो प्लीज हमारी चैनल को like करें subscribe जरूर करें क्योंकि इस वीडियो के लिए मैंने कई मेहनत की है और कई बार देखा है कि कैसे यह वीडियो बना सकते है मेरा एक साल का experience है उसके जरीए में यह वीडियो बना रहा हूँ और व बना न भूले और इसी वीडियो को अगर आप अपने friends को भी share करना चाहते हैं तो जरूर से के share कीजिए धन्यवास्त का